हेलो दोस्तों, देखिए आज का क्वेश्चन जो है percentage पे है, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, बेसिक से पढ़ाऊंगा, सिर्फ और क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए, आंसर आप खुद ब खुद बना लेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, राहुल की सैलरी 630 रुपये से बढ़कर 700 रुपये हो जाती है तो राहुल की सैलरी में कितने परसेंट की वृद्धि होगी? आप ऑप्शन भी आपके पास है। चलिए क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। कहता है राहुल की सैलरी 630 से बढ़कर 700 रुपये हो जाती है तो वृद्धि कितना की हुई? 70 की। 70 रुपये की वृद्धि हुई है कितना पर? 630 पर। वृद्धि अगर कमी कहेगा, जिस पर कहा जाएगा उसे हम नीचे लिखेंगे। वृद्धि हुआ है 630 पर, इसलिए 630 को हम नीचे लिखेंगे और 70 को ऊपर लिखेंगे। और प्रतिशत में लाने के लिए 100% से गुना। अब इसे हम सॉल्व करते हैं, 0 से 0, सात नंबर तिरसठ, और हम इसे अब सॉल्व करते हैं, 9 से करेंगे तो ग्यारह बटा एक बटा नौ, ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ percentage में ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन में देखिए एक नंबर ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। देखिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, एक टीवी सेट की कीमत में 500 रुपये की बढ़ोतरी होती है तो कीमत बढ़कर 10,500 रुपये हो जाती है, तो बताइए कि टीवी सेट की कीमत में कितने percentage, percentage की बढ़ोतरी होगी। अगर आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको एक चीज़ का पता चलेगा। यहाँ कह रहा है कीमत में 10,500 रुपये की बढ़ोतरी होती है, मतलब पहले तो कुछ कीमत था, 500 रुपये की बढ़ोतरी होती है तो हो जाता है 10,500, 500 की बढ़ोतरी हुई तो 10,500, मतलब बढ़ोतरी कितना में हुआ होगा, 10,000 में हुआ होगा। देखिए बढ़ोतरी हुआ कितना का, 500 का, कितना पर, 10,000 पर, तो 500 ऊपर लिखेंगे, 10,000 नीचे। मैंने कहा था जितना बढ़ोतरी होगा या घटेगा तो हम उसे नीचे लिखेंगे। परसेंट वृद्धि बराबर, अब परसेंट मिलाने के लिए इसे 100 से गुना करेंगे। इससे अब हम सॉल्व करते हैं, 4 जीरो है, यहाँ 2 2 4, सारा जीरो खत्म हो जाएगा तो 5% इसका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा।
तीसरा क्वेश्चन है, दो संख्याएं किसी तीसरे संख्या से क्रमशः 20% तथा 25% के बराबर है, तो बताइए कि पहली संख्या दूसरी संख्या के कितने परसेंट के बराबर है। कहता है तीसरी से 20% और 25% अधिक है, ठीक है, तो तीसरी हम 100% मान लेते हैं और पहली दूसरी तो दिया हुआ है, पहली है 20%, दूसरी है 25%। यहाँ पूछ रहा है पहली संख्या दूसरी से कितने परसेंट के बराबर है, तो यहाँ दूसरी पहली संख्या पूछ रहा है दूसरी संख्या के रिस्पेक्ट में, तो दूसरी को हम नीचे लिखेंगे, पहली को ऊपर लिखेंगे और percentage में लाने के लिए 100 से गुना करेंगे चार बार में, यहाँ आ जाएगा 80%। ये हो जाएगा इसका आंसर। ऑप्शन नंबर ए देख सकते हैं आप, मिल जाएगा आपको। चार नंबर क्वेश्चन कहता है दो संख्याएं एक तीसरी संख्या से 30% व 37% कम है, दूसरी संख्या पहली संख्या से कितने परसेंट कम है। चार तीन नंबर का सवाल का जैसा ही चार नंबर का सवाल है, बस यहाँ पे कम पूछा गया है। क्वेश्चन में एक छोटा सा मिस्टेक है, वहाँ पे सैंतीस लिखा पर सैंतीस परसेंट लिखा हुआ है, वहाँ पे चालीस परसेंट होगा। चलिए हम क्वेश्चन को बनाते हैं। कह रहा है दो संख्या एक तीसरी संख्या से तीस परसेंट व चालीस परसेंट कम है, दूसरी संख्या पहली संख्या से कितने परसेंट कम है। तो यहाँ पे कह रहा है तीसरी संख्या से, तो तीन संख्या होगा, तो हम पहली लिख लेते हैं, दूसरी लिख लेते हैं और तीसरी लिख देते हैं। तीसरी हम एक सौ मान लेते हैं, तो कहता है कम है, मतलब एक सौ में, तो हम एक सौ चालीस लिख लेते हैं, इधर एक सौ तीस लिख देते हैं। अब कुछ को ये प्रॉब्लम होगा कि पिछले क्वेश्चन में तो हम लोग एक सौ से नीचे गए थे, यहाँ एक सौ से हम ऊपर क्यों जा रहे हैं। तो हम बता दें वहाँ ज़्यादा पूछा गया था और यहाँ पे कम पूछा जा रहा है, इसलिए। और हमने बताया था कि जिसके बारे में पूछा जाएगा उसे हम लोग नीचे लिखेंगे, सॉरी जिसके बारे में पूछा जाएगा उसे हम लोग ऊपर लिखेंगे। पूछा जा रहा है दूसरी संख्या पहली संख्या से कितने परसेंट कम है, तो दूसरी संख्या पहली संख्या से, तो दूसरी संख्या के बारे में पूछा जा रहा है पहली संख्या से, तो पहली संख्या हम नीचे लिख देंगे, सॉरी पहली संख्या हम ऊपर लिख देंगे, एक सौ तीस बटे एक सौ चालीस, और percentage मिलाने के लिए एक सौ से गुना कर देंगे, तो दो जीरो इधर भी दो जीरो ख़त्म, तो आता है तेरह बटे चौदह। देखिए यहाँ छोटा सा मिस्टेक हो गया, जीरो से जीरो गया, चौदह से सात बार में, ये पचास बार में, तेरह गुना पचास करेंगे तो छः सौ पचास बटे सात, इसे अगर पूर्णांक में करेंगे तो हो जाएगा बिरानवे पूर्णांक छः बटा सात। ये हो जाएगा इसका आंसर और ये आंसर, ठीक है।